Bihar में सियासी चर्चा के बीच में कई ऐसे काम हैं जो हो रहे हैं, जिसको लेकर के हम आपको लगातार बता भी रहे हैं। हमने आपको जो लगातार विधान परिषद का, विधानमंडल का सत्र चल रहा था, उस दौरान भी बताया कि नीतीश कुमार काफ़ी एग्रेसिव हैं और काफ़ी पॉजिटिव बातों को रख रहे हैं। इसका मतलब है कि आने वाले समय के लिए वो तैयारी कर रहे हैं। 2024 का चुनाव है और इस बजट को उसको उसको मद्देनज़र रखते हुए कहा यह जा रहा था कि इस बजट के आधार पर 2024 के चुनाव में अपनी अपनी बादशाहत साबित करने की कोशिश जारी है। नीतीश कुमार ने Bihar पर फोकस करते हुए कई ऐसी योजनाएं और परियोजनाओं को सामने रखा जिससे रोजगार भी बढ़ेंगे और Bihar में खुशहाली भी आएगी। इन सारी बातों को लेकर के आपको पता है कि कल ही मोतीपुर में एथेनॉल प्लांट का उद्घाटन करने मुख्यमंत्री गए थे और उनके साथ भारतीय जनता पार्टी के नेता भी शिरकत कर रहे थे। इससे पहले जो उद्योग मंत्री थे शाहनवाज हुसैन, वो उस मंच पर शामिल थे और चर्चाएं कई तरह की हो रही थी। इसके बाद ये भी चर्चा हो रही थी कि नीतीश कुमार लगातार भारतीय जनता पार्टी के मंच पर जा रहे हैं, चाहे रामनवमी की बात हो या फिर अन्य मुद्दों पर। छठ में भी आपने देखा कि चैती छठ के अवसर पर वो भारतीय जनता पार्टी के जो मीडिया प्रभारी हैं संजय मयूख, उनके यहाँ चले जाते हैं। इन सारी बातों की चर्चा होती है। हमने खबरों में कल भी आपको बताया था कि चाहे वो और किसी के यहाँ जाएं चाहे नहीं जाएं, लेकिन खास करके अब भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के यहाँ उनका जाना और उनके साथ मंच साझा करना बहुत सारी बातों को जन्म दे रहा है। लेकिन इस बीच में नीतीश ने एक बार फिर से मास्टर स्ट्रोक खेल दिया है और इस मास्टर स्ट्रोक से भारतीय जनता पार्टी की उम्मीदें एक बार फिर से जग गई हैं। जैसा कि हम पहले भी आपको बताते हैं कि नीतीश कुमार ने ये घोषणा किया था कि जो Bihar को विशेष राज्य का दर्जा देगा वो उसको सपोर्ट करेंगे। एक बार फिर से नीतीश कुमार उसी राह पर निकल पड़े हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने Bihar को विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग फिर से दोहराई। मोतीपुर में जब वो एथेनॉल प्लांट का शुभारंभ करते हुए अपनी बात रख रहे थे, इसी दौरान उन्होंने कहा कि Bihar गरीब राज्य है, इसके Bihar के लोग काफ़ी मेहनती होते हैं, लेकिन अगर केंद्र Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दे दे तो यहाँ आर्थिक विकास हो जाएगा। हालांकि अभी भी Bihar का आर्थिक विकास दर काफ़ी आगे है। प्रगति के साथ साथ Bihar को अच्छी तरह से हम संभालने और सजाने की कोशिश कर रहे हैं। प्रति व्यक्ति आय देश की औसत से बहुत कम है, यही कारण है कि हम चाहते हैं कि केंद्र हमें सहयोग करे। ऐसे में मेहनत के साथ जरूरी है कि Bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिले। यह मिल जाता है तो राज्य काफ़ी आगे बढ़ेगा। मुख्यमंत्री ने इन सारी बातों को लेकर के जब अपनी बात रखी तो उस मंच पर भारतीय जनता पार्टी के नेता भी मौजूद थे। हमने आपको विधान परिषद में भी बजट सत्र के दौरान बताया था कि किस तरह से भारतीय जनता पार्टी लगातार जब सवाल खड़ी कर रही थी तो भारतीय जनता पार्टी को सत्ता में बैठी जदयू के तरफ से ये सलाह दी जा रही थी कि वो केंद्र सरकार से आग्रह करे कि जो हमारा हिस्सा है, हमारा हक है, वो दे दे। कई ऐसे विभाग हैं, कई ऐसे योजनाएं हैं जिसमें केंद्र सरकार का अंश अधिक होता है और उन अंशों के कारण अभी तक कितने लोगों के पेमेंट लटके हुए हैं और परियोजनाएं भी पूरी नहीं हुई हैं। इन सारी बातों को लेकर के नीतीश कुमार ने एक बार फिर से विशेष राज्य के दर्जा का जो मांग है उसको दोहराया है। और आप समझ सकते हैं कि विशेष राज्य के दर्जा को लेकर के पिछले कई वर्षों से, कई चुनाव से चर्चाएं चल रही हैं और जब जब चुनाव नज़दीक आता है तो विशेष राज्य का दर्जा की मांग बढ़ जाती है। लेकिन इस बार ये विशेष राज्य का दर्जा कुछ अलग है। 125 करोड़ की बात करके गए थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उसको लेकर के भी चर्चाएं अक्सर होती रहती हैं। लेकिन इस बार जो Bihar की वर्तमान स्थिति है और जिस तरह से Bihar को नीतीश कुमार ने इन एक वर्षों में 2020 के बाद 2023 तक, यानी कि दो सीजन जो है, दो मतलब वित्तीय वर्ष में संभाला है और योजनाएं बनाई हैं, उसका आंकड़ा हमने आपको दिया था कि वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी ने सारी बातों को रखते हुए कहा कि इस बार हमारी जो योजनाएं थी, हमने जो बजट आकार बनाया था उसके निन्यानवे प्रतिशत हमने खर्च किया है। आगे आने वाले समय में अगर केंद्र हमें सहयोग करता है तो Bihar को और आगे लेकर के जाएंगे और विकसित राज्यों की श्रेणी में ले जाने में हमें देर नहीं लगेगी। नीतीश कुमार के विशेष राज्य के दर्जा की मांग को दोहराने के साथ कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की एक बार उम्मीदें फिर से जग गई हैं और ऐसा लगता है कि अगर विशेष राज्य का दर्जा भारतीय जनता पार्टी और केंद्र की सरकार देने में सक्षम होती है तो नीतीश कुमार उस पर सोच भी सकते हैं कि उन्हें आगे क्या करना है, महागठबंधन में रहना है या फिर भाजपा के साथ एनडीए में जाना है। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ। अगली खबर जल्द ही आपके सामने लेकर प्रस्तुत होते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।